हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं BHEL से related. Bharat Heavy Electricals Limited BHEL इसका नाम है, ठीक है। तो क्या कंपनी में आप देख ही पा देख रहे हो कि किस तरीके से वन वे रैली होती हुई नजर आ रही है, किस तरीके से ये छह सौ, ये साठ सत्तर रुपए वाला स्टॉक, ठीक है, आज की डेट में लगभग लगभग दो सौ सत्ताईस, दो सौ तीस रुपए के आसपास पहुँच चुका है, अच्छे खासे रिटर्न दे चुका है। तो क्या हमें इस पर्टिकुलर शेयर में बने रहना है, क्या यहाँ पर बेच के चलना है और आ, क्या इसका रीजन है, ये सब चीज हम एक बार जानते हुए नजर आएँगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले आ, वीडियो में आगे बढ़ेंगे उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि बाइंग सेलिंग की कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है। मैं अपनी आ, अपनी इंटेलेक्चुअल के हिसाब से यहाँ पर बातें करता हुआ नजर आऊंगा, ठीक है। तो उसके हिसाब से हम यहाँ पर बातें करेंगे। और इससे पहले आगे बढ़े, आपसे रिक्वेस्ट है कि I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट और नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना है। और सीखने के लिए मैं हमेशा कहता हूँ वीडियो जाके देखिए, जब वीडियोस देखेंगे आपको यहाँ पर चीज़ें समझ में आएगी किस तरीके से आपको यहाँ पर देखनी है। दूसरी बात, अगर आपको चीज़ों को बारीकी तरीके से सीखना है कि क्यों, क्या, कैसे के जवाब चाहिए, कि शेयर क्यों भागते हैं, किस लिए भागते हैं, क्या रीज़न होता है, वो सब चीज़ जानना है, ठीक है ना, basics to advance technical research fundamental सब चीज़ जानना है, तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का कोर्स है, आपको आपका वेलकम है। थ्री मंथ्स की hand holding, one to one classes, जितने भी क्वेश्चन होंगे सॉल्व किए जाएंगे, strategy use in stock market, online note सब कुछ आपको दिया जाएगा। और कोर्स करने के बाद जैसा पढ़ाऊँ उसका एक साल केवल अभ्यास कर लीजिएगा, प्रैक्टिस कर लीजिएगा, आपको पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दूसरी बात, अगर साथ में काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों को यहाँ पर क्या कर लीजिए, नोट कर लीजिए, साथ में आप काम करके देखिए। पोर्टफोलियो साइज बड़ा हो, ठीक है, तीन लाख, पाँच लाख, पचास लाख या छोटा भी होगा तो एक बार कॉल करके देखिएगा, बात करके देखिएगा, बात करने का कोई पैसा नहीं है, साथ में मिलकर हम आगे बढ़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, BHEL Bharat Heavy Electricals Limited की हम बातें कर रहे हैं। कंपनी क्या करती है, is an integrated power plant equipment manufacturer engage in design, engineering, manufacturing, erection, testing, commission and servicing is of a wide range of product and a service for the core sector of economy. Which यहाँ पर आप देखेंगे power transmission, industry, transportation, renewable energy, oil, gas and defence. तो आप देखेंगे अलग-अलग सेक्टर में ये कंपनी काम करती है। और कंपनी क्या है, कंपनी यहाँ पर control by the government of India, मतलब प्रेसिडेंट के पास ही इनके यहाँ पर सारे के सारे शेयर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस इनका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो क्या है, ऑर्डर बुक क्या है, किस तरीके से कंपनी काम कर रही है, ठीक है, आपको पूरा का पूरा एक आइडिया लगता हुआ नजर आएगा।
मार्केट कैप की बात करें तो 79,356 करोड़ रुपए इसकी मार्केट कैप है, मिड कैप कंपनी है। पीई की बात करें तो 1113 का पीई है, ठीक है। इंडस्ट्री के पीई की बात करें 46 का, तो 1113 का पीई है, तो एक बार आपको सोचना पड़ेगा, ठीक है ना, लेने से पहले, आंख बंद करके लेने से पहले एक बार इसके पीई को जरूर देखिएगा, ठीक है। मैं हमेशा कहता हूँ पीई के बेस पे काम नहीं करना चाहिए, ये ट्रू है, बट याद रखिए जब इतना पीई हो जाता है ना तो गिरने के चांसेस भी ज़्यादा रहते हैं। एक्सपेंशन कहाँ से आएगा, शेयर क्यों इतना ज़्यादा भाग रहा है, किस लिए भाग रहा है, कोई रीज़न भी तो होना चाहिए ना, उस रीज़न को भी तो आपको ही ढूंढना है और कोई तो यहाँ पर ढूंढेगा नहीं, इस चीज़ को भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। आर ओ सी आर ओ ई की बात करें बिल्कुल बेकार है, आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। जब तक 15 के ऊपर या 20 के ऊपर ना हो तब तक आर ओ ई आर ओ सी यहाँ पर अच्छे नहीं माने जाते। यहाँ पर देखिए 11 का इंट्रिंसिक वैल्यू है, फेस वैल्यू 2 की है, डिविडेंड भी देती है, 234 का हाई लगाया है, पैंतीस पैसे, सॉरी पैंतीस परसेंट का डेट भी है कंपनी के ऊपर। यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न पे जाते हैं तो आपको समझ में आएगा। प्रमोटर्स के पास 63.17% है, एफ आई के पास 7% यहाँ पर दिखाई देती है, ठीक है। डी आईज की बात करें 17% है, डी आईज भी यहाँ पर लगातार हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। एज वेल एज पब्लिक की बात करें, पब्लिक के पास भी लगभग 12% के शेयर यहाँ पर दिखाई देते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देखोगे कुछ ब्लॉक डील्स वगैरह वो आपको दिखाई दे जाएंगी कि यहाँ पर किस तरीके से मार्श मार्शल वेस्ट इन्वेस्टमेंट यहाँ पर जो फंड है वो यहाँ पर 25 तारीख को अच्छी खासी यहाँ पर बाइंग करते हुए नजर आए हैं, ठीक है। एज वेल एज यहाँ पर आप देख सकते हैं बाइंग सेलिंग यहाँ पर चलती रहती है। सबसे ज्यादा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास ही यहाँ पर शेयर है, ठीक है। अब मैं आपको रियलिटी से वाकिफ कराऊंगा, उस चीज को थोड़ा सा देखिएगा, ठीक है। चार्ट को यहाँ पर देखिए, चार्ट आपको अच्छा दिखाई देता हुआ हुआ नजर आएगा, ठीक है। अच्छा खासा शेयर यहाँ पर भागता हुआ भी नजर आ रहा है। आ, बाद में देखेंगे भी कहाँ तक जा सकता है कहाँ पर नहीं, वो हम आ, जब टेक्निकल की बातें करेंगे तब जाएंगे। यहाँ पर देखिए कंपनी, कंपनी की आप देखेंगे परफॉर्मेंस तो आपको सेल्स वाइज अच्छी नजर आएगी, ठीक है। लगातार सेल्स बढ़ती हुई नजर आई है। पिछले दो क्वार्टर में यहाँ पर हम देखें तो थोड़ा सा डल सेल्स होती हुई नजर आई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखिए, ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो जितना कंपनी सेल कर रही है उतना ही यहाँ पर खर्च भी कर रही है, ठीक है। अब ज़्यादा ही खर्च कर रही है, उसकी वजह से आपको दिखाई दे रहा होगा कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो कंपनी का है नेगेटिव में दिखाई दे रहा है, मार्जिन नेगेटिव में दिखाई दे रहे हैं। कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स, कंपनी का नेट प्रॉफिट, कंपनी का ईपीएस सब क्या दिखाई दे रहा है, नेगेटिव में दिखाई दे रहा है। कंपनी का पी इतना, कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी नेगेटिव, ठीक है। जब इस तरीके की चीजें आपको दिखाई दे तो क्या आप इन्वेस्ट करना चाहोगे? ये शेयर दो दो सौ रुपए से यहाँ पर दो हजार भी चला जाएगा ना, ठीक है, मुझे फिर भी गम नहीं है। क्यों गम नहीं है? क्योंकि एक पैरामीटर होता है किसी भी चीज को खरीदने का, एक पैरामीटर होता है यहाँ पर किसी चीज को बाई करने का, एज वेल एज अपनी सेफ्टी देखने का। STOCK MARKET में पैसे कमाने से पहले ये देखा जाता है कि पैसे हमारे सेफ रहेंगे या नहीं रहेंगे। क्यों? क्योंकि कल को अभी आपके पास यहाँ पर अगर रिटेल इन्वेस्टर है, ठीक है, मैं उनके उनके बारे में ही बातें करूंगा। एफ I D I's उनकी जो इंटेलेक्चुअल है वो मेरे से काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, मैं उनसे बात उनके लिए नहीं है वीडियो, वीडियो है पब्लिक के लिए। तो यहाँ पर आप देखोगे तो 12% के शेयर है इनके पास, 7, 17 और गवर्नमेंट के पास भी है, ठीक है। इन्होंने बेचना शुरू किया ना तो आप कहीं पर भी नहीं रहोगे, और जब तेजी दिखाई देती है ना तो तेजी में लोग यहाँ पर ऊपर के लेवल पे फंसते हैं, इस चीज को याद रखिएगा। तो फंडामेंटल क्या सपोर्ट कर रहे हैं वो एक बार अपने आप से क्वेश्चन पूछना, क्या पी जस्टिफाई है, ये क्वेश्चन अपने आप से पूछना। दूसरी बात, यहाँ पर सेल्स की बात कर रहे हैं तो सेल्स यहाँ पर देखिएगा 48,000 से, ठीक है, सेल्स लगातार गिरती हुई नजर आ रही है, ठीक है, यहाँ से बढ़ रही है 2021 से, अच्छी बात है, ऑर्डर, ऑर्डर बुक यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही है, ऑर्डर्स भी मिलते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है, that, that is a different matter, ठीक है ना, उसे यहाँ पर नहीं देखेंगे, बट अभी जो दिखाई दे रहा है हम उससे रिलेटेड बातें कर रहे हैं। नेट प्रॉफिट की बात करें कि जहाँ पर सात सात हजार करोड़ का प्रॉफिट हुआ करता था, ठीक है, बीच में यहाँ पर नेगेटिविटी आई, अभी आप यहाँ पर देखोगे प्रॉफिट में दिखाई दे रहा है, बट यहाँ पर देखिए अब प्रॉफिट जो यहाँ पर एक साल पहले 2023 में 470 करोड़ का प्रॉफिट था, वो प्रॉफिट यहाँ पर अब 71 करोड़ का रह गया है। क्यों रह गया है? क्योंकि दो क्वार्टर से लगातार घाटा होता हुआ नजर आ रहा है। इस चीज को आंख बंद करके देखने की, आ, आ, अगर आंख बंद कर लेने से ना आपके लिए बेशक से अंधेरा होगा, ठीक है, बट दूसरों के लिए हमेशा उजाला ही रहेगा, उस चीज को भी थोड़ा सा देखना है, ठीक है ना। रिजर्व्स देखिए तो रिजर्व्स यहाँ पर देखिए, रिजर्व्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, अच्छी बात है। बोरोइंग कंपनी के पास बढ़ती हुई नजर आ रही है, ये भी देखिए। वर्किंग प्रोग्रेस में पैसे लगे हुए हैं, इन्वेस्टमेंट भी है। कैश की बात करें तो कंपनी का कैश भी पड़ा हुआ है। यहाँ पर नेगेटिव कैश फ्लो यहाँ पर दिखाई दे रहा है इस क्वार्टर का मार्च में, एज वेल एज यहाँ पर हम बात ही कर चुके हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब है कि दो क्वार्टर से नेगेटिव अर्निंग आ रही है कंपनी की। पीई की बात करें तो 1113 का पीई दिखाई देता है। क्या ये सब चीज जस्टिफाई कर रही है? क्या आपको बता रहा है कि यहाँ पर इन शेयरों में आपको बने रहना चाहिए? आप एक बार खुद से यहाँ पर क्वेश्चन पूछो, उसके बाद यहाँ पर देखिएगा। स्टिल हम टेक्निकल की बातें करेंगे, क्यों? क्योंकि काफी चीजें होती है जो फंडामेंटल पे काम नहीं करती, टेक्निकल के बेस पे काम करती है। तो टेक्निकल क्या कह रहे हैं उससे रिलेटेड बातें करूंगा, <clears throat> but उससे पहले आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। अगर मैं रियलिटी से वाकिफ करा रहा हूँ, आपको फेवर में बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर आप देखिएगा। दूसरी बात, यहाँ पर कोर्स कर सकते हो इन नंबरों को नोट करके, साथ में काम भी करना है, ठीक है। इसी तरीके से शेयर दूसरे भी भाग रहे हैं बट फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, आप जानना चाहते हो, साथ में काम करना चाहते हो, इन नंबरों पर कॉन्टेक्ट करो। बात कर रहे हैं BHEL की, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आ, ये यहाँ 91 से ये शेयर ने लगातार वन वे रैली दिखाई है, ठीक है। यहाँ से ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया था और शेयर आप देखेंगे तो लगभग लगभग 156% के रिटर्न यहाँ पर 6-7 महीने में देखते हुए नजर आ चुका है, ठीक है, ओके, कोई बात नहीं है।
अब देखेंगे तो यहाँ पर एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया है इस पर्टिकुलर शेयर में, ठीक है। यहाँ से देख लीजिए, यहाँ से देख लीजिए, ठीक है। क्या हुआ है, एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया है। तो आप क्या करते हुए दिखाए देख सकते हो, तो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। एक लेवल, तो यहाँ पर देखिए आप एक छोटा सा स्टॉप लॉस दो सौ सोलह रुपए का, ठीक है, लगभग लगभग यहाँ पर दो सौ सोलह रुपये मतलब ग्यारह रुपये का यहाँ पर रिस्क रहेगा, लगभग पाँच परसेंट का आपका रिस्क रहेगा, ठीक है। पाँच परसेंट का रिस्क लेके आप एक एंट्री के बारे में सोच सकते हो, ठीक है। मुझे यहाँ पर चार्ट पॉजिटिव दिखाई देता है, सब चीज़ अच्छी है, फंडामेंटल के टेक्निकल के क्या बता रहा है, टेक्निकल बता रहा है कि ब्रेकआउट हो गया है, ठीक है। रिजल्ट आएंगे दोबारा, रिजल्ट पे सब चीज़ मैटर करेगी, पहली बात। दूसरी बात, फंड टेक्निकल अच्छे नजर आते हैं तो यहाँ पर शेयर कहाँ पर जा रहा है, तो शेयर कहाँ यहाँ कहाँ की तरफ जा रहा है, तो उससे रिलेटेड हम बातें कर लेते हैं। तो शेयर जा रहा है आपका तीन सौ, थ्री एटी नाइन की तरफ, ठीक है, ठीक है, थ्री एटी नाइन, और उससे पहले यहाँ पर three sixty six, three sixty के आसपास का पहला टारगेट आ रहा है, फिर थ्री नाइन्टी के आसपास का दूसरा टारगेट आ रहा है। तो ये क्या है, ये आपके टारगेट बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो इस चीज को आप क्या कर सकते हो, ध्यान में रख सकते हो। तो साठ परसेंट से लेके सत्तर परसेंट की तेजी अभी भी इस पर्टिकुलर शेयर में नजर आती है। क्या वन वे रैली हो सकती है? हो सकती है इफ यहाँ पर इस बार के रिजल्ट अच्छे आते हैं। अगर रिजल्ट अच्छे नहीं आए तो मुझे लगता है कि जो यहाँ पर इतना शेयर को भगाया गया है, ठीक है ना, गिरावट भी होती हुई उसी तरीके से आ, देखी जा सकती है और आप लोग फिर ऊपर के लेवल पे फंसते हुए नजर आ सकते हो। बट स्टिल जब चीजें चल रही है, भाग रही है, तो इतनी जल्दी आपको नहीं मचानी है, बट स्टिल सोच समझ के, ठीक है ना, जो मैं हमने आपके सामने फैक्ट्स यहाँ पर आपके साथ शेयर करे उसकी तरफ आपको ध्यान देना है, ठीक है ना। बे केवल शेयर भाग रहा है, आप, आप पैसा बना जाओगे, आप करोड़पति बन जाओगे दो दिन के अंदर अंदर, ये सोचने की जगह ये सोचना कि अगर चीजें रिवर्स हुई तो आपने अच्छे खासे पैसे लगाए होंगे, सोच रहे होगे करोड़पति बन जाऊंगा, और कहाँ पर फिर वो ये पैसे आपके, है ना, एक करोड़ पचास लाख से सीधे यहाँ पर दस लाख पाँच लाख पे रह जाए तो वो भी अच्छी बात नहीं रहेगी। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, उसके बेसिस पे यहाँ पर देखिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिए। ओके, वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इन नंबरों को नोट करके काम कर सकते हैं साथ में। ओके, आप हमसे एडवाइस ले सकते हैं, यहाँ पर आप देखिए तो कोर्स भी कर सकते हैं। Thank you so much, God bless.